जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। रोजगार विद अजय यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं principal के बारे में कि जो principal होता है उसको कितनी Salary मिलती है। principal शब्द आपने बहुत सारी बार सुना होगा। गवर्नमेंट स्कूलों में भी principal होता है, प्राइवेट स्कूलों में भी principal होता है, गवर्नमेंट कॉलेजों में भी principal होता है और प्राइवेट कॉलेजों में भी principal होता है। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं जो गवर्नमेंट स्कूलों में principal होता है ना, उसकी Salary के बारे में। आपको ऑलमोस्ट इतना तो पता होगा ही कि third grade teacher, second grade teacher, first grade teacher को कितनी Salary मिलती है, लेकिन आपको principal के बारे में नहीं पता होगा कि principal को कितनी Salary मिलती है। क्योंकि जब आप किसी भी स्कूल में जाओगे तो वहाँ पर आपको पाँच सात स्कूल लेक्चर दिखेंगे, पाँच सात आपको सेकंड ग्रेड के टीचर दिखेंगे, ठीक है, पाँच सात दस आपको थर्ड ग्रेड टीचर दिखेंगे, लेकिन वहाँ पर principal केवल एक ही होता है। तो आपके दिमाग में कभी ना कभी ये क्वेश्चन तो आया ही होगा कि principal को Salary कितनी मिलती है। अब principal बनने की प्रोसेस तो देखो, principal बनने का अलग-अलग सिस्टम होता है, वो डिपेंड करता है रिक्रूटमेंट के ऊपर। कई बार principal की बिल्कुल डायरेक्ट वैकेंसी भी आ जाती है बिल्कुल फ्रेश फ्रेशर के लिए, और कभी-कभी जो principal की वैकेंसी है उसमें एक्सपीरियंस मांग लेते हैं as a first grade, second grade, third grade teacher के बतौर। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि जो कैंडिडेट बिल्कुल डायरेक्टली principal बनते हैं, बिल्कुल फ्रेशर principal बनते हैं, उनको पहले महीने की कितनी Salary मिलती है। तो यदि आप बिल्कुल डायरेक्टली principal बनोगे तो आपका जो स्टार्टिंग का ग्रेड पे है वो रहेगा आपका चौवन सौ, ठीक है। धीरे धीरे ये आपकी जैसे जैसे सर्विस होती जाएगी आपका ग्रेड पे बढ़ता जाएगा। लेकिन यदि आप डायरेक्टर बिल्कुल फ्रेशर principal बनते हो तो आपका स्टार्टिंग का ग्रेड पे चौवन सौ रहेगा, आपका लेवल फोर्टीन रहेगा, पे स्केल आपका पंद्रह हजार छह सौ रुपये से लेकर उनचालीस हजार एक सौ रुपये तक रहेगा, पे बैंड आपका तीन रहेगा और बेसिक पे आपका छप्पन हजार सौ रुपये से लेकर एक लाख सतहत्तर हजार पाँच सौ रुपये तक रहेगा। ये होता है जो principal होता है उसके संबंध में बेसिक इंफॉर्मेशन। यदि आप बिल्कुल डायरेक्ट principal बनते हो तो आपका ये बेसिक सिस्टम रहेगा और इन्हीं के बेस पर आपकी Salary बनेगी। अब हम बात करते हैं Salary के बारे में। देखो, आपका स्टार्टिंग का जो बेसिक पे है वो रहने वाला है छप्पन हजार सौ रुपये, एक डॉक्टर के बराबर। जो एक डॉक्टर होता है उसका जो स्टार्टिंग का बेसिक पे है वो भी बिल्कुल छप्पन हजार सौ रहता है। वहीं principal का जो बेसिक पे है वो भी बिल्कुल छप्पन हजार सौ रहता है।
उसके बाद में हम बात करें डीए, ठीक है। अब डीए की जो रेट है वो डिपेंड करती है स्टेट वाइज, हर स्टेट में ऑलमोस्ट अलग अलग रहती है। लेकिन यदि हम फिलहाल एवरेज निकाल के चलें तो ज़्यादातर स्टेटों में जो फिलहाल में डीए की रेट है वो बयालीस परसेंट है। हम यहाँ पर बयालीस परसेंट के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करते हैं तो छप्पन हज़ार सौ रुपये का यदि हम बयालीस परसेंट मान निकालते हैं तो ये तेईस हज़ार पाँच सौ बीस रुपये निकल कर आता है। उसके बाद एच आर ए के बारे में बात करें, हाउस रेंट अलाउंस के बारे में बात करें। अब ये जो एच आर ए ये भी डिपेंड करता है स्टेट वाइज, हर स्टेट में अलग-अलग होता है। कहीं पर आठ परसेंट, सोलह परसेंट, चौबीस परसेंट मिलता है, कहीं पर नौ परसेंट, अट्ठारह परसेंट मिलता है, कहीं पर नौ परसेंट, अट्ठारह परसेंट, सत्ताईस परसेंट मिलता है। लेकिन जो ज़्यादातर स्टेट हैं उनमें एच आर ए की जो रेट है वो नौ परसेंट, अट्ठारह परसेंट, सत्ताईस परसेंट के अकॉर्डिंग है। यदि आपकी पोस्टिंग दिल्ली, मुंबई, कोलकाता जैसे सिटी में रहती है तो आपको सत्ताईस परसेंट एच आर ए मिलेगा। आपकी पोस्टिंग बिल्कुल गाँव की स्कूल में रहती है तो आपको नौ परसेंट एच आर ए मिलेगा और बीच के जो शहर है उनमें आपको अट्ठारह परसेंट एच आर ए मिलेगा। यहाँ पर हम कैलकुलेट करते हैं सत्ताईस परसेंट के अनुसार, तो सत्ताईस परसेंट के अनुसार आपका जो एच आर ए है वो बनता है पंद्रह हज़ार एक सौ बीस रुपये का। इसके अलावा कुछ अदर अलाउंस मिलते हैं principal को, छोटे-छोटे अलाउंस मिलते हैं, तो लगभग पंद्रह सौ रुपये के आसपास इनको छोटे-छोटे और अलाउंस मिलते हैं। इसके अलावा स्टेट वाइज एक दो अलाउंस है वो डिपेंड करते हैं। जैसे आप हरियाणा से हो, आप हरियाणा में principal बनते हो तो वहाँ पर आपको मेडिकल अलाउंस के बेस पर आपको हज़ार रुपये मंथली मिलेंगे। आप बिहार में हो तो बिहार में भी आपको मेडिकल अलाउंस के बेस पर हज़ार रुपये मंथली मिलेंगे। यदि आप राजस्थान से हो तो आपको मेडिकल अलाउंस नहीं मिलेगा, बाकी आपके मेडिकल फैसिलिटी के लिए कुछ डिडक्शन होगा, जैसे साठ रुपये हो गया, हो गया, सौ रुपये का हो गया, और उस साठ सौ रुपये की कट, कटौती से ही आपका और आपकी पूरी फैमिली का बिल्कुल फ्री मेडिकल फैसिलिटी प्रोवाइड करवाई जाएगी। तो एक दो और अलाउंस हैं जो स्टेट वाइज डिपेंड करते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से इनकी जो ग्रोस Salary है ना वो बनती है छियानवे हजार दो सौ चालीस रुपये, ठीक है। यदि आप बिल्कुल डायरेक्टली principal बनते हो, बिल्कुल फ्रेशर, मतलब बेरोजगारी से आप डायरेक्टली principal बनते हो, तो आपका पहला महीने का जो ग्रोस Salary है ना वो बनने वाला है प्यारे साथियों छियानवे हजार दो सौ चालीस रुपये। अब राजस्थान जैसे स्टेटों में शुरू के दो साल प्रोबेशन पीरियड में निकल जाते हैं, तो प्रोबेशन पीरियड में इनको यहाँ पर कम Salary मिलती है, लेकिन राजस्थान के अलावा बाकी के जो स्टेट हैं उनमें किसी तरीके का कोई प्रोबेशन पीरियड का सिस्टम नहीं है, वहाँ पर डायरेक्टली जितनी Salary है उतनी ही मिलती है। तो ग्रोस Salary कितनी बन गई आपकी पहले महीने की, छियानवे हजार दो सौ चालीस रुपये।
अब पूरी की पूरी ये नहीं मिलेगी, इसमें कटौतियां होंगी। सबसे पहले आपका एनपीएस कटेगा नेशनल पेंशन स्कीम में सात हजार नौ सौ बासठ रुपये का, सीजीईजीआईएस कटेगा। अब ये डिपेंड करता है स्टेट वाइज, यदि आपको मेडिकल अलाउंस मिल रहा है तो आपका ये नहीं कटेगा, यदि आपको मेडिकल अलाउंस नहीं मिल रहा है तो आपका ये कटेगा। इसके अलावा प्यारे साथियों, इनकम टैक्स तो देना पड़ेगा ही ना। जब आपकी पहले महीने की ग्रोस Salary छियानवे हज़ार दो सौ चालीस रुपये बन रही है तो इनकम टैक्स तो देना पड़ता ही है, इनकम टैक्स तो बनेगा ही ना भाई, इतनी अच्छी खासी Salary मिल रही है तो आपके इनकम टैक्स के बनेंगे तीन हज़ार दो सौ आठ रुपये। तो इस तरीके से आपका टोटल कटौती कितनी हो गई, ग्यारह हज़ार दो सौ नब्बे रुपये की आपकी टोटल कटौती हो गई। आपकी ग्रोस Salary कितनी बनी, छियानवे हज़ार दो सौ चालीस रुपये। डिडक्शन कितना हो गया, ग्यारह हज़ार दो सौ नब्बे रुपये का। अब बात आती है नेट Salary की, जो आपके अकाउंट में ट्रांसफर होगी। जब सुबह उठोगे, मैसेज पढ़ोगे, amount credit in your account, और उस मैसेज को पढ़ने के बाद प्यारे साथियों आप 10-20 मिनट के लिए तो घबरा जाओगे। जब आप बेरोजगारी के दौर में जब एक एक दो दो रुपए के लिए तरस रहे हो और फिर अचानक ही आपके अकाउंट में एक मैसेज मिले कि amount credit in your account, वो भी एक बहुत ही अच्छा खासा अमाउंट, घबराहट हो जाओगी, विश्वास नहीं करोगे अपने ऊपर कि यार ये सच में मेरी Salary आई है क्या। आप पांच सात बार काउंट करोगे कि सच में ये इतनी Salary है क्या, इतनी अच्छी खासी Salary मिलेगी आपको पहले महीने की। तो प्यारे साथियों, मैं आपको नेट Salary बताऊं उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक यदि इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ एक बार इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और आप चाहते हो कि मैं इसी तरीके से किसी दूसरे टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊं, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ, मैं उसके ऊपर हंड्रेड परसेंट वीडियो बनाऊंगा। एक मुकेश खन्ना नाम से कोई कैंडिडेट था जिन्होंने आज मेरे को कमेंट किया था कि सर principal को कितनी Salary मिलती है आप बताओ। तो सुबह उन्होंने कमेंट किया था, शाम को उनको वीडियो देखने को मिल जाएगा। तो इसी तरीके से यदि आप भी चाहते हो किसी टॉपिक के ऊपर वीडियो बनवाना तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। चाहे आप इस वीडियो को कभी भी देख रहे हो, चाहे कितनी भी तारीख को देख रहे हो, यदि जिस दिन आप इस वीडियो को देख रहे हो और उसी दिन आपका बर्थडे है तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना, जिससे कि हम आपको बर्थडे विश कर पाएँ। तो अब हम बात करते हैं नेट Salary के बारे में। तो प्यारे साथियों, इनकी पहले महीने की नेट Salary बनती है चौरासी हजार नौ सौ पचास रुपये।
बहुत सारी ऐसी सरकारी नौकरियां हैं जहां पर इतनी Salary तो रिटायरमेंट के समय मिलती है। यहां पर प्यारे साथियों कहानी ही चौरासी हजार से शुरू हो रही है। तो ये है इनकी नेट Salary. बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों। वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। अभी भी कोई डाउट हो, कोई कंफ्यूजन हो तो आप जरूर पूछ सकते हैं। फिर मिलते हैं हम इसी तरीके से दूसरे वीडियो में।